हेलो स्टूडेंट्स, इस सीरीज़ में हम डिस्कस करेंगे आपके बिजनेस Organization:Plant का ये पहला यूनिट है आपका Plant Location, और ये सीरीज़ जो है आपके बीकॉम, बीबीए हर सेशन कॉमर्स के लिए है, तो इंपॉर्टेंट ही है। तो देखिए Plant Location हम समझेंगे पहले क्या होता है, पहले इसकी डिफिनेशन को देखते हैं। डिफिनेशन क्या है? It refers to the choice of a region and the selection of the particular site for the setting up a business या फैक्ट्री। Plant Location का मतलब क्या हुआ? मतलब आपने अगर कोई बिजनेस स्टार्ट किया है तो उस बिजनेस को आप स्टार्ट करने के लिए कैसा वहाँ का लोकेशन है, कैसा वहाँ का रीज़न है, क्या सिलेक्शन हमने किया है। मीन्स जो भी आगे बिजनेस फैक्टर या ऑफिस अगर हम सेटअप करेंगे, किस लोकेशन पे करेंगे या किस रीज़न से करेंगे, जिसे हम बोलते हैं Plant Location। ठीक है, मीन्स वो choice of region, selection of a particular site जहाँ पर हमने बिजनेस को सेटअप किया है, कि मीन्स जो भी हम आगे बिजनेस या फैक्ट्री या ऑफिस सेटअप करेंगे उसका लोकेशन या रीज़न डिसाइड करना, that is your Plant Location। अब इसके हम कुछ Importance देखेंगे। ठीक है, Importance में पहला है प्रॉफिट मेकिंग। प्रॉफिट मेकिंग का मतलब क्या हुआ? ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो, प्रॉफिट हो। मीन्स किस तरह से हो, हम अपनी सेल्स को बढ़ा के इंक्रीजिंग सेल्स तो प्रॉफिट हो सकता है, अपनी कॉस्ट को घटा कर तो भी प्रॉफिट हो सकता है। ठीक है, दूसरा है मार्केट पोटेंशियल्स, मतलब जितनी अच्छी आपका बिजनेस का लोकेशन है, जितना अच्छा आपका रीजन रहेगा, उतनी ही अच्छी क्या होगी, पोटेंशियल्स भी आएगी। नेक्स्ट बात करेंगे हम फैक्टर्स, क्या क्या फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं प्लांट के लोकेशन के। ठीक है, अगर आपने बिजनेस क्या किया, वहाँ का लोकेशन देखा है, आपने वहाँ पर डिसाइड किया है कि वो रीज़न है, तो उनके क्या क्या फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं एक Plant Location के। तीन तरह के फैक्टर्स हैं, एक हो गया प्राइमरी, दूसरा हो गया सेकेंडरी, तीसरा हो गया अदर्स। प्राइमरी में कौन कौन सी चीज़ें आ जाएंगी जो कि मेन फैक्टर्स जिसमें आते हैं, रॉ मटेरियल्स आते हैं, मार्केट आते हैं, market nearness, transport facilities, labours, power, electricity. देखिए आपने जो लोकेशन सेट किया है बिजनेस के लिए, वहाँ पर क्या होने चाहिए, रॉ मटेरियल्स। ठीक है, मार्केट जो होने चाहिए आसपास रहने चाहिए। दूसरा है ट्रांसपोर्ट, आने जाने की जो फैसिलिटीज़ हैं वो क्या होनी चाहिए, होनी चाहिए। दूसरा है लेबर होने चाहिए, पावर, इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। दूसरा सेकेंडरी में बात करें नेचुरल फैक्टर्स, क्लाइमेट। क्लाइमेट का मतलब जो, अ, नेचुरली जो फैक्टर्स हैं, ठीक है, क्लाइमेटिक जो है वो सारी चीज़ें फैक्टर्स Plant Location पे अफेक्ट करती हैं। गवर्नमेंट की सब्सिडीज़, कुछ पर्सनल फैक्टर्स, हमने कुछ हमारी पर्सनल फैक्टर्स की वजह से हमने क्या किया, वो लोकेशन चूज़ किया। नेक्स्ट है अदर्स में देखेंगे suitability of a land, disposal of waters, community attitude etcetera. तो ये सारी चीज़ें अदर्स में आ जाएंगी कि हमने वहाँ हमारे लिए सुटेबल था इसलिए मैंने वहाँ लैंड लिया, वहाँ पर डिस्पोजल ऑफ वाटर्स। तो ये सारी चीज़ें जो हैं फैक्टर्स हमारे Plant Location को अफेक्ट करती हैं। These are the factors, primary, secondary and others.
नेक्स्ट अगर हम बात करें Plant layout, Plant layout क्या होता है? Plant layout हमने क्या किया, बिजनेस का लोकेशन, बिजनेस का रीजन जो है हमने सेटअप कर लिया। अब हमने जब सेटअप कर लिया तो Plant layout का मतलब यह क्या है, plant layout is the plan of an optimum arrangement of facilities including man, machine, equipment, material. Plant layout का मतलब ये हुआ कि प्लांट मैन्युफैक्चरिंग जो सेटअप कर रहे हैं उसका डिज़ाइन क्या होगा, ठीक है। मीन्स लेआउट का मतलब क्या हुआ कि हमने वो बिजनेस क्या क्या उसका रीज़न डिसाइड कर लिया, तो अब उसका हम क्या करेंगे, डिज़ाइन सेट करते हैं, ठीक है। तो that is called plant layout. Layout का मतलब जो भी प्लांट अलग-अलग डिपार्टमेंट को अरेंज करेंगे कि ये मटेरियल यहाँ होगा, ये मशीन यहाँ होगी, ये इक्विपमेंट यहाँ लगेंगे, ये यहाँ पे चीज़ें, तो उन सारी चीज़ों को डिज़ाइन सेट करना क्या है, that is called plant layout, ठीक है। देखेंगे हम लोग need, क्या ज़रूरत है Plant layout करने की, ठीक है। तो Plant layout समझ में आया होगा कि हमने जब Plant Location सेट कर लिया तो उसके बाद लेआउट का मतलब हुआ कि क्या डिज़ाइंस, क्या मटेरियल्स, क्या इक्विपमेंट्स, क्या रॉ मटेरियल्स हम सेट करेंगे, that is called plant layout, ठीक है। क्या ज़रूरत होती है need को देखते हैं। पहला need क्या रहा, चेंज इन प्रोडक्ट डिज़ाइन। जब हम प्रोडक्ट को डिज़ाइन में चेंज लाना है तो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट में भी चेंज लाना। चेंज इन प्रोडक्ट डिज़ाइन मतलब क्या हुआ, जब हमने क्या किया प्रोडक्ट के डिज़ाइन में चेंज करना है तो जो एग्जिस्टेंस, एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है, जो ऑलरेडी जो प्रोडक्ट है उसमें के भी क्या है प्रोडक्ट चेंज किया जाना, इसलिए ज़रूरी है। दूसरा है introduction of new product. New product का मतलब नए प्रोडक्ट लेकर आएँगे तो न्यू मशीन भी लेकर आएँगे। तीसरा change in demand, means change in demand का मतलब डिज़ाइन में हम Plant layout क्यों कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि तीसरा need या Importance ये होता है कि भाई कस्टमर की डिमांड चेंज हो गई है, पहले वो ब्लैक कलर पसंद करते थे, अब ब्लैक ना होकर क्या ब्लू पसंद करते हैं, तो उनकी डिमांड में क्या हो गया, चेंज हो गया, इसलिए हम उस डिज़ाइन में चेंज कर रहे हैं। फ्रीक्वेंट एक्सीडेंट्स। नेक्स्ट है प्रिंसिपल। प्रिंसिपल में दिया गया प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन का मतलब ये प्रिंसिपल्स देखेंगे हम लोग Plant layout के, ये प्रिंसिपल्स हैं Plant layout के। तो पहला प्रिंसिपल है integration, principle of integration. Principle of integration it simply means that कि सेपरेट थिंग्स ब्रॉट टुगेदर, ठीक है। मींस इंटीग्रेशन मतलब जो रॉ मटेरियल्स हैं, जो इक्विपमेंट्स हैं, उनको हम एक जगह लग-, लगाना और उसको इंटीग्रेट करना। दूसरा है मिनिमम डिस्टेंस, ठीक है। ऐसा नहीं है कि जो हम डिज़ाइन सेट किए हैं वो हमारे घर से क्या डिस्टेंस है, मतलब कम से कम डिस्टेंस रहना चाहिए। तीसरा है क्यूबिक Space utilization means proper space का यूटिलाइज करो। Horizontal vertical means horizontal set करेंगे तो कितना स्पेस, वर्टिकल मीन्स लेआउट का मतलब ये सिंपली हुआ कि आपने बिजनेस का रीजन लोकेशन सेट कर लिया। अब, अब हम वो बिजनेस का डिज़ाइन, उसका पैटर्न कैसे रखेंगे, that is called your plant layout. अब Plant layout में वही सारी चीज़ें प्रिंसिपल होती हैं कि आपको हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल, मिनिमम डिस्टेंस, इंटीग्रेशन, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो आई होप यू आपको समझ में आया होगा कि Plant Location और Plant layout क्या होते हैं। इन दोनों जो भी इसमें अगर दिक्कत होगा कमेंट बॉक्स में पिन करिए कि मुझे नहीं समझ में आया, तो वो मैं फिर से एक्सप्लेन करूँगी। Okay, thank you.